आज से प्रदेश में वर्षा की मात्रा और सीमा बढ़ने की आशंका जताई गई है। मौसम विज्ञान केंद्र की माने तो आज कंधमाल, नवरंगपुर, कालाहांडी, मालकानगिरी, कोरापुट, गजपति, गंजाम, रायगढ़ और बोलांगीर जिलों में भारी से बहुत भारी वर्षा होने की संभावना है। आने वाले दो दिनों तक मौसम के ऐसे ही बने रहने की संभावना है। मंगलवार को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू तीन दिवसीय दौरे पर ओडिशा पहुंचेंगी। जानकारी के मुताबिक राष्ट्रपति मुर्मू नई दिल्ली से वायुसेना के विशेष विमान से भुवनेश्वर हवाई अड्डे पर पहुंचेंगी। इसके बाद वे वहां से राजभवन जाएंगी। अगले दिन बुधवार यानी 26 जुलाई को वे कटक के चंडी मंदिर जाएंगी और वहां पूजा अर्चना करेंगी। 27 जुलाई को वे ब्रह्म कुमारी केंद्र लाइट हाउस कॉम्प्लेक्स की आधारशिला रखेंगी। पुरी से एक तस्वीर सामने आई जिसने सरकार के विकास के दावों की पोल खोलकर रख दी है। यहां जर्जर लकड़ी के पुल से दिन में दो बार बच्चों का आना जाना होता है। पिछले कई वर्षों से जान जोखिम डालकर बच्चे स्कूल जाने को मजबूर हैं। 2013 में मुख्यमंत्री यहां पर शिलान्यास भी कर चुके हैं, लेकिन आज भी पुल महज दो पिलर पर ही अटका हुआ है। ओडिशा के नुआपाड़ा जिले के पाटदरा रिजर्व वन क्षेत्र में माओवादियों की मौजूदगी की खुफिया जानकारी मिलते ही सीआरपीएफ, एसओजी और डीवीएफ जवानों ने संयुक्त रूप से इलाके में कॉम्बिंग ऑपरेशन चलाया। इसकी भनक लगते ही नक्सली वहां से भाग निकले और सुरक्षाकर्मियों ने उनके शिविर को ध्वस्त कर दिया और उनके इस्तेमाल में लाई जाने वाली सामग्रियों को जब्त कर लिया। मुजफ्फरपुर में सोमवार को बरौनी नई दिल्ली ट्रेन के चालक की सूझबूझ से ओडिशा के बालेश्वर जैसी घटना होने से बची। रूट डाइवर्ट होने के बावजूद पैनल ने ट्रेन को ग्रीन सिग्नल दे दिया। करीब पाँच मिनट तक ट्रेन गलत रूट पर चलती रही। जब चालक ने काशन पेपर देखा तो उसके होश उड़ गए। ट्रेन गलत दिशा में जा रही थी। उसने तुरंत ब्रेक लगाकर गाड़ी रोकी। पांडव रेड्डी इस बात से नाराज था कि दत्तक पुत्र के रूप में किसी और के घर में रह रहा उसका छोटा भाई भी अब पिता की संपत्ति में अपना हिस्सा मांग रहा था। इस बात से पांडव को नाराजगी थी। इसी में अपना आपा खोकर उसने अपने माता पिता सहित बहन छोटे भाई की पत्नी पर कुल्हाड़ी से हमला कर दिया और अपनी पत्नी के साथ फरार हो गया। मोदी सरकार के खिलाफ इंडिया गठबंधन में शामिल कुछ विपक्षी दल लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव का नोटिस ला सकते हैं। मंगलवार सुबह घटक दलों की बैठक में नोटिस सौंपने के प्रस्ताव पर चर्चा की गई। संघर्षग्रस्त मणिपुर की स्थिति पर पीएम मोदी को संसद में बोलने के लिए मजबूर करने के विभिन्न विकल्पों पर विचार करने के बाद यह निर्णय लिया गया।
आप सांसद संजय सिंह के निलंबन के साथ साथ मणिपुर मुद्दे पर राज्यसभा के विपक्षी सांसदों का धरना पूरी रात जारी रहा। मणिपुर वायरल वीडियो में सोमवार को संसद में जबरदस्त हंगामा हुआ। हंगामेदार सत्र के दौरान आप सांसद संजय सिंह ने वेल में राज्यसभा सभापति जगदीप धनखड़ की कुर्सी के सामने पहुंचकर विरोध किया। उनके इस हरकत के कारण उन्हें पूरे संसद सत्र के लिए निलंबित कर दिया गया है। पीएम मोदी ने मंगलवार को बीजेपी संसदीय दल की बैठक को संबोधित करते हुए विपक्ष पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि मैंने ऐसा दिशाहीन विपक्ष आज तक नहीं देखा। प्रधानमंत्री ने विपक्षी दलों के गठबंधन का आईएनडीआईए नाम रखने पर कहा कि ईस्ट इंडिया कंपनी भी इंडिया है और इंडियन मुजाहिदीन में भी इंडियन है। चीन के शीर्ष नेताओं ने सोमवार को 24 सदस्यीय पोलित ब्यूरो की बैठक की। इस बैठक के दौरान उन्होंने कहा कि देश की अर्थव्यवस्था नई कठिनाइयों और चुनौतियों का सामना कर रही है। बैठक में बताया गया कि वर्तमान आर्थिक संचालन नई कठिनाइयों और चुनौतियों का सामना कर रहा है। अपर्याप्त घरेलू मांग प्रमुख क्षेत्रों में उच्च जोखिम और गंभीर बाहरी वातावरण इसके प्रमुख कारण है। रूस से जुड़े वैगन समूह के हजारों भाड़े के सैनिक बेलारूस पहुंचे हैं। सैन्य निगरानी समूह ने सोमवार को इसकी जानकारी दी। देश के भीतर सेना की गतिविधियों पर नजर रखने वाले एक कार्यकर्ता समूह बेलारूस की हाजुन के अनुसार तीन हजार से अधिक सैनिकों ने शहर असिपोविची के करीब एक शिविर की यात्रा की। बेलारूसी राष्ट्रपति अलेक्जेंडर लुकाशेंको ने देश में वैगन सेना का स्वागत किया। इजरायल में ओवरहाल विधेयक को लेकर प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू के खिलाफ हजारों लोग सड़कों पर उतर आए हैं और विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। प्रदर्शनकारियों का कहना है कि अगर यह विधेयक पारित होता है तो इससे सरकार को मनमाने निर्णय लेने, अनुचित नियुक्तियां करने या बर्खास्तगी करने और भ्रष्टाचार करने की अनुमति मिल जाएगी। वांग चीन की कम्युनिस्ट पार्टी की केंद्रीय समिति में विदेश मामलों के आयोग कार्यालय के निदेशक हैं। डोभाल और उनकी मुलाकात इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता में विदेश मंत्री एस जयशंकर और वांग के बीच बैठक के कुछ दिन बाद हुई। जयशंकर और वांग ने सीमावर्ती क्षेत्रों में शांति और अमन चैन से संबंधित लंबित मुद्दों पर चर्चा की थी। Students Islamic Movement of India SIMI पर लगाए गए प्रतिबंध के खिलाफ याचिकाओं पर सुप्रीम कोर्ट ने मंगलवार को तत्काल सुनवाई करने से इनकार कर दिया है। न्यायमूर्ति एस के कौल और न्यायमूर्ति सुधांशु धूलिया की पीठ संविधान के अनुच्छेद 370 के मुद्दे पर सुनवाई पूरी होने के बाद सिमी मामले का रुख करेगी। बता दें, यह मुद्दा 18 जनवरी के बाद से सूचीबद्ध नहीं किया गया है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और भारतीय जनता पार्टी भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा सहित पार्टी के कई वरिष्ठ नेताओं व केंद्रीय मंत्रियों ने राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ आरएसएस के वरिष्ठ प्रचारक मदन दास देवी के निधन पर शोक जताया और राष्ट्र निर्माण में उनके योगदान की सराहना की। उनका अंतिम संस्कार मंगलवार को महाराष्ट्र के पुणे में किया जाएगा। मस्कट जाने वाली ओमान एयर फ्लाइट में उड़ान के कुछ देर बाद ही तकनीकी खराबी आ गई, जिसके कारण वह वापस कोझिकोड एयरपोर्ट लौट गई। इस बात की जानकारी कोझिकोड कालीकट अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा के अधिकारी द्वारा दी गई है। फिलहाल सभी यात्री सुरक्षित बताए जा रहे हैं। मामले में अन्य जानकारी की प्रतीक्षा की जा रही है। ब्रिटेन के सांसद लॉर्ड करण बिलिमोरिया ने भविष्यवाणी की है कि 2060 तक भारत दुनिया की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगा। उन्होंने कहा कि 25 सालों के अंदर ही मेरी भविष्यवाणी है कि भारत की जीडीपी 32 ट्रिलियन डॉलर और यह दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था होगी। ब्रिटेन के सांसद ने कहा कि ब्रिटेन में भारतीय मूल के कई सफल नेता हैं। श्रीलंका की नौसेना ने अपनी समुद्री सीमा का कथित रूप से उल्लंघन करने पर तमिलनाडु के नौ मछुआरों को गिरफ्तार कर लिया है। राज्य के मत्स्य विभाग के एक अधिकारी ने मंगलवार को यह जानकारी दी। अधिकारी ने बताया कि श्रीलंकाई नौसेना ने दो मशीनीकृत नौकाएं भी जब्त कर ली हैं। भारतीय महिला अंजू के केस में एक बड़ा खुलासा हुआ है। महिला के पिता गया प्रसाद थॉमस ने दावा किया है कि वह मानसिक रूप से परेशान और सनकी है। अंजू का जन्म उत्तर प्रदेश के कैलोर गांव में हुआ था और वह राजस्थान के अलवर जिले में रहती थी। उसके पिता ने बताया कि बेटी शादी के बाद से उनका उससे कोई रिश्ता नहीं रहा है। कर्नाटक के उडुपी जिले में एक व्यक्ति की उफनते झरने में गिरने से मौत हो गई। ये घटना कैमरे में रिकॉर्ड हो गई क्योंकि युवक रील्स बना रहा था तभी उसकी मौत हो गई। मृतक युवक की पहचान शरद कुमार के रूप में हुई है और उसकी उम्र तेईस साल बताई जा रही है। इस घटना का वीडियो सोशल मीडिया से वायरल हो रहा है। केरल में हो रही भारी बारिश को देखते हुए जिला कलेक्टरों ने वायनाड, कोझिकोड, कन्नूर और मलप्पुरम जिलों में आईसीएसई और सीबीएसई के तहत सभी कॉलेज और स्कूल बंद करने का फैसला किया है। वहीं भारत मौसम विज्ञान विभाग आईएमडी ने 23 जुलाई से 26 जुलाई तक राज्य के अधिकांश स्थानों पर गरज के साथ बारिश की भविष्यवाणी की है। गोवा के मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत ने सोमवार को कहा कि उनकी सरकार राज्य में अब किसी भी विदेशी कैसीनो को अनुमति नहीं देगी। सीएम प्रमोद सावंत विधानसभा में गृह विभाग की अनुदान मांगों पर जवाब दे रहे थे। जानकारी के मुताबिक गोवा में छह कैसीनो हैं जो मांडोवी नदी पर जहाजों से संचालित होते हैं।
इसके अलावा अब अन्य कैसीनो को अनुमति नहीं दी जाएगी। निगमा ऑटोमोबाइल्स एम्बियर एन आठ को एक शून्य पाँच शून्य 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 रुपये से एक एक शून्य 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 रुपये एक्स शोरूम के बीच लॉन्च किया गया है। आप इस इलेक्ट्रिक स्कूटर को ऑनलाइन माध्यम से कंपनी की वेबसाइट पर जाकर बुकिंग करवा सकते हैं। एनिग्मा एम्बियर एन आठ इलेक्ट्रिक स्कूटर में एक पाँच शून्य शून्य डब्ल्यू का मोटर लगा हुआ है, जिसकी टॉप स्पीड 45 से 50 किलोमीटर प्रति घंटा है। कंपनी का दावा है कि यह इलेक्ट्रिक स्कूटर 200 किलोग्राम तक का भार संभाल सकता है। डीआरडीओ ने प्रोजेक्ट साइंटिस्ट के पदों पर निकाली भर्ती। इस बैंक में भी जॉब का शानदार मौका। बैंक ऑफ महाराष्ट्र की ओर से ऑफिसर स्केल दो एवं तीन के पदों पर भर्ती निकाली है। इस वैकेंसी के माध्यम से 400 पदों पर नियुक्तियां की जाएंगी। इस भर्ती के लिए आवेदन की अंतिम तिथि 25 जुलाई 2023 निर्धारित की गई है। कैंडिडेट्स पोर्टल पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। बैंक ऑफ महाराष्ट्र की ओर से ऑफिसर स्केल दो एवं तीन के पदों पर भर्ती निकाली है। इस वैकेंसी के माध्यम से 400 पदों पर नियुक्तियां की जाएंगी। इस भर्ती के लिए आवेदन की अंतिम तिथि 25 जुलाई 2023 निर्धारित की गई है। कैंडिडेट्स पोर्टल पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। स्पाइस जेट को डीजीसीए ने अपनी निगरानी व्यवस्था से हटा दिया है। पिछले साल एयरलाइन के विमानों में लगातार आ रही खराबी के कारण नियामक ने इसे निगरानी प्रक्रिया में लाने का फैसला किया था। इस दौरान डीजीसीए की ओर से स्पाइसजेट के 23 विमानों का निरीक्षण किया गया है। इसके बाद एयरलाइन का संचालन सामान्य हो जाएगा। सरकारी तेल कंपनियों की ओर से पेट्रोल डीजल अपडेट कर दिए गए हैं। दिल्ली में एक लीटर पेट्रोल छियानवे दशमलव सात दो रुपये और डीजल नवासी दशमलव छह दो रुपये प्रति लीटर में बिक रहा है। इंडियन ऑयल की वेबसाइट के मुताबिक नौ दो दो चार नौ नौ दो दो चार नौ पर R S P dealer code लिखकर एस एम एस करके आसानी से पेट्रोल डीजल के दाम पता कर सकते हैं। भारतीय बल्लेबाजों के आक्रामक प्रदर्शन के बाद अनुभवी स्पिनर रविचंद्रन अश्विन की गेंदबाजी से भारत ने वेस्टइंडीज के विरुद्ध दूसरे टेस्ट मैच शिकंजा कस लिया है। अश्विन के कैरेबियाई धरती पर 75 विकेट हो गए हैं और उन्होंने अनिल कुंबले चौहत्तर को पीछे छोड़ा। अश्विन के कुल 712 विकेट हो गए हैं और वह सिर्फ अनिल कुंबले से पीछे हैं। दिल्ली में जन्मे मिलिंद कुमार ने सोमवार 24 जुलाई को टेक्सास सुपर किंग्स और सैन फ्रांसिस्को यूनिकॉर्न के बीच मेजर लीग क्रिकेट में 42 गेंदों में बावन रनों की सनसनीखेज पारी खेली। कुमार पूर्व भारतीय घरेलू क्रिकेटर थे। वह 2010 से 2017 तक दिल्ली का प्रतिनिधित्व किया था। इसके बाद वह सिक्किम के लिए खेलते थे। बिग बॉस घर कंट्रोवर्सी रोमांस और दोस्ती के लिए फेमस है। इस रियलिटी शो में अक्सर रिश्ते बनते बिगड़ते रहते हैं।
ऐसा ही कुछ मनीषा रानी और अभिषेक मल्हान के बीच भी होते देखने को मिला। शो के दौरान दोनों की अच्छी दोस्ती हो गई। अब नॉमिनेशन में आई मनीषा ने फुकरा इंसान से अपने दिल की बात कही है।